कच्चे आम की ऐसी यूनिक सी रेसिपी जो आपने पहले कभी ट्राई नहीं की होगी और ना ही कभी खाई होगी। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम बनाएंगे कच्चे आम की यूनिक सी रेसिपी। तो चलिए देर ना करते हुए बनाते हैं आज की रेसिपी। इसके लिए दोस्तों आपने क्या करना है, गैस ऑन कर देनी है और गैस पर रखना है आपने इस तरह से पापड़ सेकने वाला जो स्टैंड होता है वो रख लें, या फिर कोई भी जाली हो आपके पास वो रख लें। और इस पर रखते हैं आम रख लेते हैं। आम जितने भी आपने लेने हैं, एक लेंगे दो लेंगे, वो रख लीजिए। और दो से तीन प्याज रख लीजिए और लहसुन रखिए। तो इस तरीके से आपने इसको भूनना है। स्लो गैस कर दीजिए और स्लो फ्लेम पर ही आपने इसको भूनना है। भून कर दोस्तों ये कुछ इस तरह से हो जाएंगे। दो से तीन मिनट आपको लग जाएंगे इसको भूनने में। तो ये हमारा भुन चुका है। देखिए जो जो चीज़ें आपकी भुनती रहे उसे आप निकाल लीजिए। ज़्यादा हम नहीं जलाएंगे, बस हमने इसको भूनना है। तो इस तरीके से दोस्तों ये हमारी भुन चुकी है। जैसे कि प्याज हमारे भुन चुके हैं, प्याज निकाल लेते हैं, लहसुन भी भुन चुकी है और आम को भी निकाल लेते हैं। अब दोस्तों इसको थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए इस तरीके से, ये मैंने निकाल कर रख दी थी, पाँच मिनट आप इसको रखे रहने दें ताकि इस पे हाथ लग जाए। तो अब इस पे हाथ लग रहे हैं, थोड़ा सा ठंडा हो चुका है ये सामान। अब जो प्याज थे वो इस तरीके से आपने छीलने हैं और ऊपर और नीचे से दोनों साइड से काट लेने हैं। और जो हमारे हाथ इस तरह से काले काले हो गए हैं, अपने हाथों को आप कपड़े से साफ़ करते रहें। और जो प्याज पर भी ये काला काला सा भुना हुआ छिलका लग गया है वो भी आप हटा लें कपड़े से। जितना आप हटा सकते हैं हटा लीजिए। ऐसे ही करके दोस्तों आपने प्याज छील लेने हैं और लहसुन को भी आपने छील लेना है। बस हाथ आप साफ करते रहें ताकि काला काला जो छिलका है वो हमारे अंदर ना जाए। तो इस तरीके से दोस्तों आपने सारी लहसुन भी छील लेनी है। अब आई आम की बारी। आम को दोस्तों आपने इस तरह से छीलना है। देखिए कितना इजीली छील चुका है, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं हुई छीलने में। तो इस तरीके से ये सारा सामान हमारा छिल चुका है। अब इसको काट लेते हैं। सारा पल्प निकाल लीजिए आम में से। तो ये हमारा कट चुका है आम भी, लहसुन आपने छील कर ले लेनी है इस तरीके से और प्याज ले लेना है ऐसे काट कर। अब लेते हैं एक मिक्सी जार और मिक्सी जार में आपने ये सारा सामान डाल लेना है और ऊपर से डालेंगे एक मुट्ठी हरा धनिया। इससे आपकी रेसिपी बहुत ही बढ़िया बनने वाली है। और इसमें डालेंगे एक सीक्रेट चीज़ जिससे आपकी इस रेसिपी में चार चांद लग जाएंगे। ये है दोस्तों डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर। आप चाहें तो इसके लिए सूखा नारियल जो मिलता है वो भी कट करके ले सकते हैं। थोड़ा सा रोस्ट कर लीजिए उसको, फिर आपने लेना है। तो मैं ये ले रही हूँ तीन चम्मच। ऊपर से डाल लेते हैं अब इसमें नमक टेस्ट के अनुसार। एक से डेढ़ छोटा चम्मच मैंने नमक लिया है। और डालेंगे यहाँ पर एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। आप चाहे तो हरी मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं। और इसमें डालेंगे हींग दो चुटकी। एक चम्मच ले रही हूँ छोटे वाला साबुत धनिया। आपके पास धनिया पाउडर हो तो वो भी आप ले सकते हैं। एक चम्मच लेंगे यहाँ पर काला नमक। और अब एक सीक्रेट चीज़ डालेंगे इसमें जो आपकी रेसिपी का टेस्ट और ज़्यादा बढ़ा देगी। ये है दोस्तों शक्कर, या फिर आप पिसा हुआ गुड़ भी ले सकते हैं। एक चम्मच भरकर आपने डालना है। इससे क्या होगा, आपकी रेसिपी जो है वो खट्टी मीठी बनेगी, बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। आप एक बार बनाकर ज़रूर देखना। और इन सारी चीज़ों को कर देना है आपने ग्राइंड। देखिए बिना पानी डाले, पानी नहीं डालना है इसमें, ऐसे ही आपकी ये सारी चीज़ें ग्राइंड हो जाएंगी कुछ इस तरह से। देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, इस तरह से आपने स्मूथ सा पेस्ट बना लेना है इसका। अब इसको निकाल लेते हैं एक बाउल में। बाउल में निकाल कर दोस्तों एक काम आपने और करना है, जिससे आपकी ये रेसिपी बहुत ही स्वादिष्ट बनने वाली है। कोई भी मेहमान आ जाए आपके घर में, ये रेसिपी फटाफट से आप बना सकते हैं। बस ज़रूरत है तो एक कच्चे आम की। जब भी दोस्तों आम का सीज़न आए तो ये रेसिपी इस तरह से बनाकर ज़रूर देखना, आपको बहुत मज़ा आने वाला है। ये हमने यूनिक सी रेसिपी बनाई है। तो इस तरीके से आपने लेना है एक तड़का पैन। इस पैन में डाल लेना है आपने एक चम्मच, आप या तो देसी घी डाल सकते हैं या फिर ऑयल डाल सकते हैं। सरसों का ऑयल नहीं लेना है, आप कोकोनट ऑयल ले सकते हैं या फिर ऑलिव ऑयल ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर लिया है एक चम्मच ऑलिव ऑयल और एक छोटा चम्मच डालेंगे इसमें सरसों के दाने और चार से पाँच डाल लेते हैं इसमें कड़ी पत्ता। इस तरह से धोकर आपने डालना है और इनको फ्राई कर देना है। ये डालते ही फ्राई से हो जाएंगे। अब आपने ये तड़का डालना है चटनी में, जो हमने aam ki chutney बनाई है। देखिए हमारी चटनी कितनी गजब की लग रही है। आप खाएंगे ना एक बार तो आप उंगलियां चाटने पे मजबूर हो जाएंगे और हर बार इसे ऐसे ही बनाना चाहोगे। बहुत ही टेस्टी है, एक बार ट्राई ज़रूर करना। तो दोस्तों कैसी लगी आपको आज की हमारी वीडियो? अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं ऐसी ही एक और रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक बाय बाय।